देखिए एग्जाम्स करीब हैं और इस मोमेंट पे अभी सीए फाइनल स्टूडेंट्स के साथ एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये जा रही होगी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ प्रॉब्लम जा रही होगी कि यार सर पढ़ाई हुई नहीं है सर, बट पेपर स्किप करने का मन नहीं कर रहा हूँ। सो मैं क्या करूँ सर, ऐसा कोई स्ट्रेटजी या फिर ऐसे शॉर्टकट या फिर ऐसे टॉपिक्स जो मुझे हेल्प कर सकें और एटलीस्ट मैं इतना मेक श्योर कर सकूँ कि मैं पास हो जाऊँगा। बाकी सब्जेक्ट्स में मैं सर अच्छे से कर लूँगा, बस सर एफआर में बस पास हो जाऊँ उतना कर दो सर, उतना कुछ हेल्प कर दो। अभी कुछ ऐसा ही हुआ, अभी मुझे कॉल आया थोड़ी देर पहले, एक बच्चे ने बोला सर मेरी पढ़ाई बिल्कुल नहीं हुई है, मेरी तबीयत बीच में ख़राब हो गई थी, बट सर मैं एग्ज़ाम भी स्किप नहीं करना चाहता हूँ, सर मुझे हेल्प कर दो प्लीज़। सो मैंने उसको जो कहा, मैंने उसकी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए उसने मुझे बोला कि सर मैंने बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन अभी तक टच भी नहीं किया है, देखा तक नहीं है, सर क्या करूं समझ नहीं आ रहा। हालांकि आपकी क्लासेस ली थी बट फ्रेंकली मेरे साथ ऐसी कुछ पर्सनल चीज़ें हुई कि मैं अपनी क्ला-, आपकी क्लासेस को भी कंप्लीट नहीं कर पाया। सो मैंने उसकी कंडीशंस के अकॉर्डिंग मैंने उसको जो बोला वो मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है वो चीज़ आपके लिए भी हेल्पफुल हो। मैंने उसको बोला कि देख भाई, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन अभी तू करने बैठेगा, पहली बात तो तेरा आज तक नहीं हुआ है, तो अभी अगर तू करने बैठेगा स्पेशली एग्जाम के 20-25 दिन पहले तो कुछ होना जाना है नहीं। इससे बेटर है कि देख 20-25 मार्क्स का बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन आता है, इससे बेटर है कि सिर्फ इतना सीख के चला जा कि नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट और गुडविल कैसे निकालते हैं, शायद क्या पता 3-4 मार्क्स तेरे को मिल जाए। इसके अलावा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन को लेकर ज़्यादा टेंशन मत ले, छोड़ दे, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा है, बहुत बड़ा यूनिवर्स है अपने आप में, तो ख़त्म नहीं होगा। बेटर ये होगा कि जो मिसलेनियस कैटेगरी के इंड एएस होते हैं वो तकरी-, तकरीबन 20 से 25 मार्क्स के वो भी आते हैं और वो बहुत ही जल्द हो सकते हैं, आसानी से हो सकते हैं, जल्दी में हो सकते हैं, और आप चाहो तो 1 से 2 दिन के अंदर आप अपने बीस मा-, 25 मार्क्स अच्छे से कवर कर सकते हो, पर बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन आप 2 दिन में नहीं कर सकते हो। तो वो ऐसे मिसलेनियस टॉपिक्स जैसे कि इंड एएस, अ, 101 हो गया, इंड एएस 24 हो गया, 37 हो गया, 34 हो गया, इंड एएस 108 हो गया, Ind AS 8, Ind AS 10, 1, schedule 3, analysis of financial statements, CSR, integrated reporting, ये बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं। इनके मैक्सिमम टॉपिक्स के रिवीजन वीडियोस या फिर फुल फ्लेज तीन-तीन घंटे के वीडियोस मैंने अपने यूट्यूब पे ऑलरेडी डाल के रखे हैं। 20-25 मार्क्स इससे आराम से कवर हो जाते हैं और बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन करने से लाख गुना बहुत जल्दी आपके ये कवर हो जाते हैं। इसके अलावा मैंने उसको बोला कि भाई Ind AS 102 share based payment कर लो, इसके अलावा इंपेयरमेंट्स कर लो, लीजेस कर लो, 115 कर लो, और हो सके तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को बहुत अच्छे से कर लो। तो अगर हम इन सभी मार्क्स को एडअप कर देंगे, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट टेंटेटिवली 20 मार्क्स का आता है, 115 10 मार्क्स का आता है, ये हो गए 30 मार्क्स। लीजेस 5 मार्क्स मिनिमम पकड़ के चलिए 35, 102 10 मार्क्स का आता है 45, और मिसलेनियस कैटेगरी भी अगर आप कर लोगे तो 25 मार्क्स तो आपके वैसे ही हो जाएंगे। तो ये हो गए आपके कहीं ना कहीं 70 मार्क्स। और इसके अलावा अगर मैं इम्पेयरमेंट भी पकड़ूं या चलो छोड़ भी दो, तो कम से कम आप 70 मार्क्स स्ट्रेटेजी तो आराम से ले सकते हो, जो कि आप आराम से अच्छे से कवर कर सकते हो बिना किसी डर के। सो बेटा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन का डर अपने मन में मत रखो। इससे बेटर ये है कि आप उसको स्किप कर दो। अगर आपने अभी तक अच्छे से पढ़ाई नहीं की है, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन को ले को आपने अच्छे से नहीं किया तो उसको छोड़ दो यार। इससे बेटर है कि आप बाकी मिसलेनियस टॉपिक्स पर ध्यान दीजिए। वैसे भी पेपर 120 मार्क्स का आता है, तो क्या दिक्कत है, क्या तकलीफ है। हो सकता है कि अगर वो क्वेश्चन कंपलसरी में नहीं आया बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन, तो आप उसको वैसे भी चॉइस में छोड़ते। सो ये स्ट्रेटजी आई थिंक बाकी और बच्चों के लिए भी हेल्पफुल हो सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना चैनल को। Thank you so much, all the best for the exams.